हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद आप सभी अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। आपका SSC bank क्लास में स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम करने वाले हैं अपना टाइम SPEED DISTANCE का एक क्वेश्चन। वो क्वेश्चन बहुत बेहतरीन है। बेहतरीन क्यों है? क्योंकि Core concept यूज होगा। Core concept क्या है, आज आओ मैं तुम्हें बताता हूँ। देखिए, स्पीड जब भी DISTANCE क्या होता है, कांस्टेंट होता है, DISTANCE सेम हो या कांस्टेंट हो, तो जो स्पीड गिवन होती है ना, एस वन एस टू मान लेते हैं, उनका जो रेशियो होता है, स्पीड का जो रेशियो होता है वो टाइम के रेशियो के अपोजिट हो जाता है, यानी S to S one interchange हो जाता है। ठीक है, ये कॉन्सेप्ट है, बहुत सारे क्वेश्चंस में यूज होता है और बहुत सारे क्वेश्चन इस कॉन्सेप्ट की वजह से मिनटों में निकल जाते हैं। ठीक है, मिनटों में कह रहा हूँ, सेकंडों में, मिनट तो बहुत बढ़िया है ना। देखिए अभी, a train can travel hundred percent faster than a car. अब क्या बोला गया है, एक ट्रेन है एक कार है, जो ट्रेन है ना वो हंड्रेड परसेंट फास्टर है, किससे, कार से, तो स्पीड दे दी, फास्टर है तो स्पीड दे दी कि कार की अगर रेशियो वन है तो हंड्रेड परसेंट फास्टर है, हंड्रेड परसेंट मतलब उतनी ही, यानी वन ही फास्ट, टू हो जाएगी ट्रेन की स्पीड। तो स्पीड ऑफ ट्रेन कितनी है, दुगनी है कार से, ठीक है, टू टाइम्स है, हंड्रेड परसेंट फास्ट तो टू टाइम हो गया। Both start from a point at the same time reach at point B. A point से स्टार्ट किया और बी पे चले गए, बी पे पहुंच गए। 150 किलोमीटर अवे फ्रॉम ए, ए से 150 किलोमीटर अवे है, यानी 150 किलोमीटर DISTANCE है, सेम टाइम पे पहुंचे हैं। अब देखो सेम टाइम पे कैसे पहुंच सकते हैं, on the way however train lost about 30 minute while stopping at a station, जिसमें क्या हुआ, ट्रेन की 30 मिनट खराब हो गई। क्यों? क्योंकि एक स्टेशन पे रोकना पड़ गया। ठीक है, अब देखो while station find the speed of a car, car की स्पीड फाइंड आउट करनी है। अब देखो कॉन्सेप्ट यूज करते हैं स्पीड और टाइम। टाइम कितना लगना चाहिए था ट्रेन को 1 और कार को 2, पर दोनों सेम टाइम पे पहुंचे हैं, इसका मतलब ट्रेन को भी कितना टाइम लगा, टू ही ट्रेन, टू ही टाइम लगा, टू ही तो टाइम लगा ट्रेन को भी, क्योंकि सेम टाइम पे पहुंचे हैं। अब देखो लगना 1 चाहिए था और 1 एक्स्ट्रा लग गया। अब ये 1 एक्स्ट्रा क्यों लगा, क्योंकि 30 मिनट की वजह से, मतलब 1 की वैल्यू 30 मिनट, 30 मिनट की वजह से 1 एक्स्ट्रा लगा, क्योंकि 1 एक्स्ट्रा लगा क्योंकि 30 मिनट का स्टॉप आ गया था, स्टॉप ले लिया था। 1 की वैल्यू 30 मिनट, अब 2 की वैल्यू कितनी होगी, 1 की वैल्यू 30 मिनट, 2 की वैल्यू तो 1 आवर हो जाएगी, 2 की वैल्यू 1 आवर हो जाएगी। अब कार ने जो टाइम लिया है वो 1 आवर का लिया है, 2 रेशियो लिया था यानी 1 आवर का लिया था, तो 150 किलोमीटर कवर करने में 1 आवर का टाइम लिया, तो स्पीड कितनी हो गई, स्पीड ही तो बतानी है, ये ऊपर DISTANCE है नीचे टाइम, DISTANCE अपॉन टाइम क्या होता है, यही तो स्पीड होती है, यही तो स्पीड होती है, स्पीड ऑफ कार।
तो 150 divide by one, 150 kilometre per hour, 150 kilometre per hour, यही तो आंसर हो गया। ठीक है, तो देखिए 150 यानी ई ऑप्शन आपको गिवन है। अब एक बार दोबारा से समझा देता हूँ, सभी ध्यान से देखेंगे। हमने एक कॉन्सेप्ट देखा, स्पीड की अगर रेशियो गिवन है S one ratio S two, तो टाइम की रेशियो क्या हो जाएगी, S two ratio S one, जिसमें डिस्टेंस क्या होगा, कांस्टेंट या सेम। अब देखिए स्पीड डिस्टेंस तो सेम था दोनों का, 150 किलोमीटर कवर करने थे, ट्रेन को भी कार को भी। ट्रेन की स्पीड दुगनी थी कार से, तो कार की 1 हो गई तो ट्रेन की 2 हो जाएगी। अगर हम टाइम की रेशियो देखें तो 1 यहाँ पे आ गया, 2 यहाँ पे आ गया, तो 1 रेशियो 2 हो गया। अब देखो ट्रेन को 1 आवर लगना चाहिए था, पर लगे सेम, यानी दोनों एक टाइम पे पहुंचे वहां पे, तो ट्रेन को भी 2 ही तो आवर लगे। अब 1 आवर ज़्यादा लगा, क्यों लगा, क्योंकि ट्रेन ने 30 मिनट का ब्रेक ले लिया था, तो 1 आवर की वैल्यू 30 मिनट हो गई। जैसे ही 1 आवर की वैल्यू 30 मिनट हुई तो 2 आवर की वैल्यू 1 आवर हो गई, टू, टू रेशियो की वैल्यू 1 आवर हो गई, एक घंटा हो गई। अब देखिए कार ने एक घंटे में पूरा डिस्टेंस ट्रेवल कर लिया। अगर कार ने पूरे एक घंटे में पूरा डिस्टेंस ट्रेवल कर लिया, डिस्टेंस तो 150 किलोमीटर था, टाइम कितना लगा 1 आवर, तो डिस्टेंस अपॉन टाइम ही तो स्पीड होता है, speed is equal to distance upon time, यानी 150 किलोमीटर अपॉन 1 आवर, कितना आ गया 150 किलोमीटर पर आवर हमारा आंसर आ गया। चलो आज की इस वीडियो में इतना ही। आप सभी हमारे चैनल को सब सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए। धन्यवाद, थैंक यू। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।